संविधान में आगे आता है 1946 का antarim sarkar ka gathan. ये ऐसी सरकार बनाने का विवरण था जिसके ऊपर कोई सरकार ना हो। 24 अगस्त 1946 को घोषित हुआ। 2 सितंबर 1946 को सरकार का गठन हुआ, जिसके अध्यक्ष थे लॉर्ड माउंटबेटन और उप अध्यक्ष थे पंडित जवाहरलाल नेहरू और 13 अन्य सदस्य भी शामिल थे। 26 अक्टूबर 1946 को मुस्लिम लीग भी उसमें शामिल हुई। तब जाके जो अन्य 13 सदस्य थे इसमें से 5 सदस्यों को निकाला और 5 मुस्लिम लीग के सदस्यों को रखा गया। 13 में से निकाले जाने वाले कुछ सदस्य थे जिनके नाम सैयद अली जौहर, शरद चंद्र बोस और साफत अहमद खान थे, जिनको इस बैठक में से निकाला गया था। मुस्लिम लीग इस गठन में शामिल हुई। पाकिस्तान की मांग तेज होने लगी। मुस्लिम लीग द्वारा आम्बेडकर ने इसका विरोध भी किया, लेकिन असफल रहे।